दोस्तों, कुछ दिनों पहले मैंने ये orange wine बनाई थी, इसका वीडियो अपलोड किया था। इसका सेकंड पार्ट मैं बनाना भूल गया था। सेकंड पार्ट के अंदर मैंने जो इसके अंदर पल्प थी वो सारी जो है नीचे बैठ गई थी यहाँ तक। तो इसको wine को ऊपर ऊपर से उठा के मैंने पल्प को फेंक दिया था। तो ये wine कम होके अब इतनी रह गई। यहाँ तक तो ये पहले थी, उसके बाद ये थोड़ी सी और कम होगी। तो काफ़ी क्लियर wine है, रंग भी अच्छा आया इसमें, क्योंकि कलर तो इसलिए अच्छा आया क्योंकि इसमें हमने वो डाली थी, गुड़ की शक्कर डाली थी उसकी वजह से। और उसके बाद इसको डिक्टेशन करने के बाद मैंने इसके अंदर आधा किलो बुरा चीनी और डाल दी है। ये बिल्कुल ड्राई हो गई थी, इसको इसके अंदर ऑरेंज की थोड़ी खटास आ रही थी, बाकी इस बिल्कुल मीठा बिल्कुल ख़त्म हो गया था इसका। तो ये रुक गई थी बिल्कुल, इसमें कोई बबल नहीं आ रहे थे। तो चीनी डालने के बाद भी अब ये दोबारा चालू नहीं हुई है। तो मैंने इसको टेस्ट करके देखा था, चीनी डालने के बाद ही इसका टेस्ट बिल्कुल ओके था। अगर ये दोबारा नहीं भी चलती तब भी इसमें एक किलो शक्कर जो है वो चल चुकी है और ऑरेंज की अपनी मिठास थी वो भी ख़त्म हो गई है। चार लीटर wine के अंदर इतनी मिठास बहुत है जो ख़त्म हो चुकी है, उससे अच्छा खासा अल्कोहल प्रोड्यूस हो गया होगा। तो अब इसमें जो आधा किलो चीनी डाली है, दो चार दिन और इसको ऐसे ही रखता हूँ मैं, और उसके बाद ये थोड़ा बहुत और जो है नीचे बैठ जाएगी, फिर ऊपर ऊपर से इसको wine को उठा के बोतलिंग कर देंगे और तो ये ओके है। अभी ये बिल्कुल नहीं चल रही, इसमें कोई बबल नहीं आ रहा है, कोई कुछ नहीं। टेम्परेचर भी अच्छा खासा है इसमें। जो मेरा फर्मेंटेशन चैम्बर है इसके अंदर 28 डिग्री टेम्परेचर रखा हुआ है। अगर इस टेम्परेचर पर भी ये wine चालू नहीं हो रही तो इसका मतलब इसका फर्मेंटेशन जो है वो डन हो चुका है। तो इसको तीन चार दिन के बाद फिर मैं दोबारा इसे ऊपर ऊपर से उठा लूँगा और ये बोतलिंग कर दूँगा। तो ये काफ़ी क्लियर wine बन रही है, रंग भी इसका बहुत अच्छा आया है। तो सॉरी दोस्तों, इसके लिए मैं पिछला पार्ट जो है इसका डिक्टेशन का जो इसको ऊपर ऊपर से उठाया था वो अपलोड नहीं कर सका। एक्चुअल वो रात के टाइम पे किया था मैंने काम, तो उस टाइम वीडियो बनाना पॉसिबल नहीं था मेरे लिए। काम उस टाइम इसको करना ज़रूरी था और वीडियो नहीं बना पाया मैं उस टाइम। अच्छा, एक मैं इसके ऊपर वीडियो बनाऊंगा, इसका मैंने सेटअप बनाना है। अभी जैसे मैं इसकी वीडियो शूट कर रहा हूं तो मुझे लाइट की प्रॉब्लम आ रही है, लाइट प्रॉपर नहीं आ रही वीडियो के अंदर। तो एक आध हम सॉफ्ट बॉक्स बनाएंगे यूट्यूब वीडियो के लिए और थोड़ा सा उससे वीडियो क्वालिटी भी इम्प्रूव हो जाएगी। तो उसकी वीडियो मैं अलग से वो भी एक अपने इसी चैनल पे डाल दूँगा। तो ओके दोस्तों, thanks for watching.